जन जन तक और घर घर तक Ayurveda को पहुंचाने की श्रृंखला में आज हम बात करने वाले हैं कफ के बारे में। कफ क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं और उन सभी के अलग अलग क्या क्या कार्य होते हैं, आज हम इसी के बारे में जानने वाले हैं। छोटा सा वीडियो है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी कफ के बारे में। तो आइए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। सादर प्रणाम, मैं विशाल एक बार पुनः स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल SANATAN MARG पर। Ayurveda के अंदर कफ का बड़ा ही महत्व है। कफ एक प्रकार से दोष माना जाता है। दोष इसलिए माना जाता है कि जब तक यह सम स्थिति में रहता है, यानी कि बैलेंस कंडीशन में रहता है, वात पित्त कफ, तब तक तो ये शरीर को धारण करके रखता है, यानी कि शरीर की स्थिति बनाए रखता है, धातु की तरह कार्य करता है। लेकिन जब इनमें से कुछ बिगड़ जाता है, वात पित्त कफ में से कुछ ऊपर नीचे हो जाता है, अपनी बैलेंस स्थिति में नहीं रहते हैं, तब ये शरीर को दूषित कर देते हैं, इसीलिए दोष माने जाते हैं। तो जो कफ दोष है पंच महाभूतों में से जल तथा पृथ्वी महाभूत से मिलकर बना है, यानी कि फाइव जो हमारे एलिमेंट्स माने जाते हैं उसके अंदर से वाटर और अर्थ एलिमेंट से मिलकर कफ बना है। इसकी प्रकृति या नेचर जो कहें या प्रॉपर्टीज़ कह लें तो यह प्रॉपर्टी में भारी होता है, गुरु होता है, बहुत ज़्यादा हैवी होता है, मंद होता है, धीमा होता है, साथ ही साथ अगर स्वाद में मान लें तो मीठा होता है और मृदु सॉफ्ट, काफ़ी सॉफ्ट नेचर का होता है। तो ये सब इसके गुण होते हैं। और ये ठंडा भी होता है, शीतल प्रकृति का होता है। तो जो आप शरीर ऊपर से जो भी आपको दिख रहा है, जो भी भौतिक चीज़ दिख रही है, छूने से जो भी जितना कुछ आप महसूस कर पा रहे हैं, ये सभी के सभी कफ के अंतर्गत आता है। कफ के प्रकारों की बात करें तो इसके भी पांच प्रकार होते हैं। पहले हम इसके प्रकार देख लेते हैं, फिर उनके बारे में एक एक करके जान लेंगे कि वो क्या होते हैं, कहाँ कार्य करते हैं। तो सबसे पहला होता है अवलंबक कफ, फिर उसके बाद आता है क्लेदक, तर्पण, बोधक और श्लेषक कफ। ये पांच प्रकार के कफ होते हैं। तो सबसे पहला जो अवलंबक कफ है उसका कार्य क्या है, वो उसका जो स्थान होता है हमारे छाती के आसपास का एरिया होता है, छाती के आसपास के एरिया में रहता है। और ये श्वसन प्रणाली जो होती है हमारा, जो भी रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है और हृदय, इनकी सुरक्षा कवच का कार्य करता है, यानी कि इनको सुरक्षा प्रदान करता है किसी बाहरी आवरण, बाहरी चोट से, बाहरी किसी भी घात से इनको सुरक्षा प्रदान कराता है। तो अवलंबक कफ का मुख्य कार्य यही होता है और उसका जो मुख्य स्थान होता है हमारे छाती के आसपास का एरिया होता है। फिर आता है क्लेदक कफ। क्लेदक, क्लेद यानी कि Ayurveda में क्लेद उस चीज़ को कहा जाता है एक्स्ट्रा फैट, एक्स्ट्रा नमी या एक्स्ट्रा वाटर को जो कहा जाता है क्लेद कहा जाता है। जैसा कि नाम से नज़र आ रहा है कि ये क्लेद यानी कि नमी वाली चीज़ है। तो ये क्या करती है, अक्सर क्लेदक कफ का जो कार्य होता है, जो आपने भोजन खाया है उसके साथ ये मिक्स हो करके उसे काफ़ी नरम बना देता है। नरम होने से वो आसानी से टूट जाता है, उसके छोटे छोटे भागों में तोड़ने में यह कार्य करता है। प्लस में क्या होता है कि जब आपके पेट में भोजन जाता है तो कुछ एसिड भी रिलीज होते हैं आपके पेट से। तो एसिड क्या करते हैं, भोजन को पचाने में मदद करते हैं, परंतु आपके पेट के अंदर वाली जो परत होती है बहुत ही नरम होती है। जैसे कि आपके नाक के अंदर वाली परत और बाहर वाली परत में बहुत फ़र्क होता है, वो अंदर वाली काफ़ी नरम होती है और बाहर वाली थोड़ी सख्त होती है।
तो ऐसे ही पेट की परत को वो एसिड जो रिलीज़ हुआ है भोजन पचाने के लिए, वो नरम परत को नुकसान पहुँचा सकता है। तो उस नुकसान से बचाने के लिए उस एसिड को थोड़ा न्यूट्रलाइज कर देता है ये जो कफ होता है, क्लेदक कफ। तो ये दो कार्य करता है, एक तो भोजन को तोड़ता है, गीला करता है, उसको तोड़ने में मदद करता है, पचाने में, और जो एसिड रिलीज हुआ है उससे पेट के अंदर वाली परत की सुरक्षा करता है। किस प्रकार से? उस एसिड को थोड़ा डाइल्यूट कर देता है, थोड़ा पतला कर देता है। तो उससे क्या होता है, उसका जो प्रभाव पेट के ऊपर है वो थोड़ा कम हो जाता है। फिर आता है तर्पण कफ। तर्पण कफ का जो स्थान होता है हमारे सिर के अंदर होता है, यानी कि जो हमारा मस्तिष्क है उसके अंदर होता है। इसका भी काम सुरक्षा करने का ही होता है। जो हमारे संवेदी अंग होते हैं, काफ़ी नाजुक जो ब्रेन के अंदर के हिस्से होते हैं, उनकी ये सुरक्षा करता है बाहरी चीज़ों से, बाहरी चोटों से। प्लस में यह कार्य क्या करता है, उनको नरिशमेंट देता है, क्योंकि कफ का जो कार्य है काफ़ी ये सॉफ्ट होता है और इसका जो कार्य जो होता है कफ का, बॉडी को न्यूट्रिएंट्स और नरिशमेंट देना। तो इसी तरह से ये जो ब्रेन के नाजुक हिस्से हैं उनकी सुरक्षा करता है, प्लस में उन्हें नरिशमेंट देता है, यानी कि उनको बल प्रदान कराता है। फिर आता है बोधक कफ। बोधक कफ का जो स्थान होता है हमारा मुख और जीभ, यही होता है। और बेसिकली जो इसका कार्य होता है भोजन को गीला करना। जब आप पहली बार बाइट लेते हैं और उसको खूब चबाते हैं तो वो बोधक कफ के अंदर ही मिक्स होके फिर आपके अंदर जाता है। और बोधक कफ को आप प्रत्यक्ष रूप से देखना चाहेंगे तो जब आप सुबह जीभ साफ करते हैं, टंग क्लीनिंग करते हैं, तो उसके अंदर जो भी वो मैल सा निकलती है वही होती है बोधक कफ। जब बोधक कफ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और जीभ पे एक परत सी बना लेता है, कई बार किसी समस्या में, बीमारी में, किसी विशेष बीमारी में, तो क्या होता है आपको जीभ पे स्वाद आना, चीज़ों की मतलब टेस्ट का पता नहीं लग पाता है, क्योंकि बोधक कफ ने एक उसके ऊपर परत बना ली होती है। तो जब आप सुबह जीभ साफ करते हैं, वही जो चीज़ होती है वो होती है बोधक कफ। और जो पांचवा कफ होता है वो होता है श्लेषक कफ। श्लेषक का मतलब हुआ श्लेष में चिकनाई या नमी या चिकनापन, जिसको कहेंगे स्निग्धता। तो ये जॉइंट्स के अंदर होता है। जितने भी हमारे हड्डियों के जोड़ होते हैं उनको अच्छे से मूवमेंट कराने के लिए उसके बीच में एक लुब्रिकेशन का कार्य करता है, यानी कि एक तरल का कार्य करता है जो कि काफ़ी स्निग्ध चिकना होता है। तो हड्डियाँ अच्छे से मूव कर सकें, उनके अंदर घर्षण ना हो जिसके कारण वो जल्दी ख़राब हो जाएं, टूट जाएं, तो उनकी भी सुरक्षा का कार्य जो करता है वो होता है श्लेषक कफ। तो ये हमारे जॉइंट्स के अंदर होता है। कई बार आपने सुना होगा घुटने का ग्रीस खत्म हो गया, तो जो ग्रीस नाम है ना, तो वो वही चीज़ होती है श्लेषक कफ। तो घुटने के बीच में या किसी भी जॉइंट के बीच में जो लुब्रिकेशन का कार्य करता है वो श्लेषक कफ का कार्य होता है। इस प्रकार से थे ये हमारे पांच कफ और उनके कार्य। आगे हम बात करेंगे सप्त धातुओं की, यानी कि हमारी जो बॉडी है जो पूरी धारण कर रखी है, इन सात धातुओं ने धारण कर रखी है। रक्त, रस, मांस, मेद, मज्जा, अस्थि, शुक्र। तो इनसे ही हमारे शरीर का निर्माण होता है। यानी वात पित्त कफ के बाद आते हैं नंबर सप्त धातुओं का। तो उसके बारे में हम जानेंगे, वो बहुत ज़रूरी है जानना। उसके बारे में छोटी छोटी जानकारी जानेंगे, काफ़ी हमें डॉक्टरी नहीं करनी है, हमें खुद का चिकित्सक बनना है, दूसरों का नहीं। तो इसलिए वो जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसको जानना है, थोड़ी थोड़ी चीज़ों में जानना है, बहुत छोटी छोटी बातों में जानना है उसको। तो आगे मिलते हैं हम उस जानकारी के साथ। तो आज के लिए इतना ही, सादर प्रणाम।